Hello students, welcome to Unlock GS Academy. चलिए स्टार्ट करते हैं मेंस आंसर अप्रोच का थर्टीन सेशन, जिसमें हम यूपीएससी के जीएस के चारों पेपर को आंसर राइटिंग के द्वारा कवर करने का प्रयास करते हैं। हमारे इस सेशन की हैंड रिटन नोट्स की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, जिससे आप जुड़ सकते हैं। इस सेशन में हम चार क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें से एक क्वेश्चन रहेगा जीएस पेपर वन के आधुनिक भारतीय इतिहास खंड से, एक क्वेश्चन हम देखेंगे जीएस पेपर टू के भारतीय शासन खंड से, दो क्वेश्चन हम देखेंगे जीएस पेपर तीन के, जिसमें से एक क्वेश्चन रहेगा आपदा प्रबंधन से और एक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे सुरक्षा खंड से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। ये क्वेश्चन नंबर 49 है। प्रीवियस 48 क्वेश्चन हम प्रीवियस 12 सेशन में कवर करा चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये क्वेश्चन जीएस पेपर वन के पोस्ट इंडिपेंडेंस खंड से है, जिसमें आपसे ये पूछा गया है कि चर्चा करें कि क्या हाल के समय में नए राज्यों का निर्माण भारत की अर्थव्यवस्था के लिए लाभप्रद है या नहीं। तो इसमें जो नए समय समय पर नए राज्यों की जो मांग उठती रहती है, तो उसको आपको बताना है कि क्या वह अर्थव्यवस्था के लिए अनुकूल है या प्रतिकूल। तो इस क्वेश्चन की अप्रोच हमारी वही रहेगी, जिससे हम स्टार्ट करेंगे इसके इंट्रोडक्शन से और फिर उसके संरचना या बॉडी के अंतर्गत हम बताएँगे इसके पक्ष और विपक्ष के कि ये अनुकूल है अर्थव्यवस्था के लिए और प्रतिकूल है अर्थव्यवस्था के लिए नए राज्य। फिर इसके लास्ट में जब हम इसके निष्कर्ष से इस क्वेश्चन को एंड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले हम बताएँगे कि भारत में स्वतंत्रता के पश्चात से ही नए राज्यों की मांग शुरू हुई और उस समय जो नए राज्यों की मांग का आधार भाषाई था। वर्तमान में भी गोरखालैंड और बुंदेलखंड ये भाषाई आधार पर ये राज्यों की मांग लगातार उठती रहती है। विद्वानों का जो मत है कि नए राज्यों का गठन बेहतर शासन प्रशासन के अलावा राज्यों के संसाधनों का समुचित उपयोग सुनिश्चित कर सकता है, लेकिन आलोचक इसके बारे में कहते हैं कि ये देश के संसाधनों का अपव्यय होगा। इसके बाद हम देखते हैं इसके पक्ष के बारे में कि नए राज्यों का गठन अर्थव्यवस्था के लिए लाभप्रद हो सकता है। जैसे कि हम बात करें नए राज्यों के गठन से राज्यों का आकार छोटा हो जाएगा, जिससे शासन व प्रशासन को सुगम संचालन सुनिश्चित किया जा सकता है और शासन प्रशासन की दक्षता सुनिश्चित होगी, दक्षता उसके अंतर्गत बढ़ेगी और देश की अर्थव्यवस्था के लिए जो प्रतिकूल प्रभाव है उसको कम किया जा सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें बड़ा राज्य होने की स्थिति में होता क्या है, कई बार कोई क्षेत्र प्राकृतिक संसाधनों से संपन्न होने के बाद भी गलत नीतियों के कारण सामाजिक आर्थिक रूप से वह पिछड़ा रह जाता है, जो कि छोटे राज्य होने से इस तरीके के हम समावेशी विकास को वहाँ पर सुनिश्चित कर सकते हैं, जो सामाजिक नीतियाँ हैं उस क्षेत्र के अकॉर्डिंग बना सकते हैं, जिससे उसका जो सामाजिक आर्थिक रूप से जो पिछड़ापन है उसको दूर किया जा सकता है, जो कि अंतिम रूप से देश की अर्थव्यवस्था को लाभ पहुंचाएगा।
इसके अलावा अगर हम बात करें, जब हम नए राज्यों का गठन करेंगे तो उस राज्य में जो निर्जातीय और संघर्ष एवं क्षेत्रवाद की जो प्रवृत्ति है, जो राष्ट्र विरोधी समस्याएँ हैं, उसका समाधान सुनिश्चित हो पाएगा, जिससे देश के अंतर्गत एक राष्ट्रवाद की भावना बढ़ेगी, जो कि आर्थिक गतिविधियों में इसका इफ़ेक्ट दिखाई देखने को मिलेगा, क्योंकि वह आर्थिक गतिविधियों में उनकी समुचित भागीदारी सुनिश्चित हो पाएगी, जो कि अंततः भारतीय अर्थव्यवस्था की गति सुनिश्चित करेंगे। इसके अलावा जो शासन की योजनाएँ हैं, सही लाभार्थियों तक उसको पहुँचाया जा सकता है अगर राज्य छोटा होगा तो, जिससे कि राज्य में जो विषमता है, इनइक्वलिटी है, उसको कम किया जा सकता है। क्योंकि यदि राज्य के अंतर्गत विषमता अधिक होती है तो वह अलगाववाद, नक्सलवाद और उग्रवाद जैसी हिंसक गतिविधियों को एक तरीके से बढ़ावा देती है, जिससे देश की आंतरिक सुरक्षा को खतरा होता है और जिसका अंततः जो इफ़ेक्ट पड़ता है देश की इकोनॉमी पे पड़ता है। अगर हम इस तरीके के छोटे राज्य बनाकर इस तरीके की इनइक्वलिटी को दूर कर सकेंगे तो इससे हम राज्य के अंतर्गत जो अलगाववादी जो प्रवृत्तियाँ हैं उसको समाप्त कर सकेंगे, आंतरिक सुरक्षा को सुनिश्चित कर सकेंगे, जिसके फलस्वरूप निवेशकों को, निवेशक उस राज्य में आकर्षित होंगे और अंततः आर्थिक विकास सुनिश्चित हो पाएगा। तो इन पॉइंट्स में हमने जो नए राज्यों का गठन अर्थव्यवस्था के लिए लाभप्रद हो सकता है उसके पक्ष में विचार किया। अब हम देख लेते हैं कि ये अर्थव्यवस्था के लिए प्रतिकूल रूप से कैसे प्रभावित कर सकता है। उसके विपक्ष में हम देखते हैं कि नए राज्यों का गठन अर्थव्यवस्था के लिए लाभप्रद नहीं। जब अलग-अलग छोटे-छोटे राज्य बन जाएँगे तो उनके लिए होगा क्या, अलग-अलग प्रशासनिक भवन और कार्यालयों की स्थापना करनी होगी, जिससे राज्य पर अतिरिक्त व्यय बढ़ेगा। साथ ही साथ नए राज्य के गठन से संसाधनों का बंटवारा होता है, जो एक राज्य को हो सकता है कि कम संसाधन प्राप्त हो दूसरे राज्य से, तो जिससे वह राज्य अंततः पिछड़ा हो सकता है। इसके अलावा जो राज्यों के अंतर्गत जो विभिन्न संसाधन हैं जैसे कि नदी, जमीन और इत्यादि पर आगे चलकर विवाद उत्पन्न हो सकते हैं, जिसके कारण से अधिकरणों का गठन करना पड़ेगा और अधिकरण और जो विवाद समाधान तंत्र का निर्माण करने के कारण व्यय की की बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा अगर नागरिकों के मध्य द्वेष व हिंसा की भावना बढ़ सकती है अलग-अलग राज्य के होने के कारण, जो संसाधनों एवं सरकारी इमारतों को नुकसान पहुँचा सकते हैं, जिससे कि अंततः अर्थव्यवस्था की प्रगति को वह प्रतिकूल रूप से प्रभावित करेगी। तो इन पॉइंट्स के थ्रू हमने ये बताने का प्रयास किया कि नए राज्यों का गठन लाभप्रद नहीं है अर्थव्यवस्था के लिए। इसके बाद हम इसके निष्कर्ष की बात करें तो इसको आप निष्कर्ष में लिख सकते हैं, इसको आप काट दीजिएगा, इसको निष्कर्ष के रूप में लिख सकते हैं कि यदि विकासात्मक कार्यों को बढ़ावा देने के लिए अगर नए राज्य का गठन किया जा रहा है तो वह उचित है, लेकिन ये राजनीतिक लाभ एवं वोट बैंक के लिए अगर ऐसा किया जा रहा है तो इससे देश की अर्थव्यवस्था पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। तो इसे आप इसमें निष्कर्ष के रूप में लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें निष्कर्ष के रूप में तो इसके सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रभाव हमने देख लिए। अतः अब नए राज्यों के गठन को लेकर विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। वस्तुतः राज्यों के गठन से ही उस क्षेत्र का विकास संभव नहीं हो सकता। अगर हम ये मान लें कि उसके छोटे राज्य बना दिए जाएँ तो उसका विकास संभव हो जाएगा, तो ऐसा नहीं, बल्कि हमें ज़रूरत है कि शासन को सुचारू संचालन उसका सुनिश्चित किया जाए, नीतियाँ और उसका समुचित क्रियान्वयन उस राज्य के अंतर्गत सुनिश्चित किया जाना चाहिए, ना कि नए राज्यों का गठन उसका एक सॉल्यूशन है। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर वन के पोस्ट इंडिपेंडेंस खंड से। आप इस क्वेश्चन का अपने स्तर पर लिखने का प्रयास कर सकते हैं और उसको कमेंट सेक्शन में पेस्ट कर सकते हैं, जिसका हम इवेल्यूशन करने का प्रयास करेंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये जीएस पेपर टू के भारतीय गवर्नेंस खंड से, जिसमें आपसे ये पूछा गया है कि जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के जो ईमानदारी सूचकांक में भारत काफ़ी नीचे के पायदान पर है। संक्षेप में उन विधिक, राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक कारकों पर चर्चा कीजिए जिनके कारण भारत में सार्वजनिक नैतिकता का ह्रास हुआ है। तो इसके अंतर्गत आपको जो सार्वजनिक नैतिकता का ह्रास देखने को मिलता है, तो उसके जो विभिन्न आयाम हैं, विधिक, राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारकों के आधार पर आपको उसके कारण इसके अंतर्गत बताने हैं। तो सबसे पहले हम इसकी शुरुआत करेंगे इसके इंट्रोडक्शन से, जिसमें हम बात कर सकते हैं जो बर्लिन स्थित ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है 1993 से प्रतिवर्ष वैश्विक स्तर पर ईमानदारी सूचकांक ये निकालती है, जिसके अंतर्गत ये करप्शन परसेप्शन इंडेक्स इसके द्वारा निकाला जाता है। इसमें जो सरकार होती है, निजी क्षेत्र होते हैं, नेता होते हैं, कॉरपोरेट्स और नौकरशाह और जो आम जनता की ईमानदारी के विभिन्न मानकों पर उसको परखा जाता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा। इसके अलावा अगर हम बात करें 2021 के सूचकांक की, तो भारत की जो रैंकिंग थी वह पिचासीवें नंबर पर था भारत 180 देशों की रैंकिंग में, और उसका जो करप्शन जो परसेप्शन इंडेक्स का जो स्कोर था वह 40 था। तो इसके फैक्ट से हम इस क्वेश्चन की शुरुआत कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो इसके सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक क्या हैं भारत में नैतिकता के ह्रास के, के तो उसके बारे में हम देखें तो पश्चिमीकरण का प्रभाव पड़ा है, जिससे देश के अंतर्गत उपभोक्ता संस्कृति को बढ़ावा मिला है। परिणाम स्वरूप जो परंपरागत त्याग की भावना है उसकी जगह उपभोग की भावना जगह ले चुकी है, जिससे समाज के अंतर्गत भ्रष्टाचार की समस्या बढ़ रही है। इसके अलावा जो उपभोक्तावाद और भौतिकवाद है वो लगातार बढ़ रहा है, जिससे कि व्यक्तिवाद की प्रवृत्ति को लगातार बल मिल रहा है और जो व्यक्ति आध्यात्मिक सुखों की जगह भौतिक सुखों को प्राथमिकता दे रहा है और इन सुखों की प्राप्ति के लिए वे किसी भी साधन को अपनाने से परहेज नहीं करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो हमारे परंपरागत भारतीय मूल्य थे, ईमानदारी के जो मूल्य थे और जो संस्था थी, पारिवारिक संस्था, संयुक्त परिवार की जो संस्थाएँ थी, उनका ह्रास देखने को मिल रहा है, जिससे कि सार्वजनिक नैतिकता का क्षरण हो रहा है और वह भ्रष्टाचार के प्रति समाज के अंतर्गत एक आम सहमति बनती जा रही है।
इसके अलावा अगर हम बात करें इसके आर्थिक कारक की, तो वैश्वीकरण एवं उदारीकरण के कारण क्रोनी कैपिटलिज्म, जिसके अंतर्गत पूंजीपति एवं सरकार के मध्य गठजोड़ हो जाता है, जो कि एक दूसरे को लाभ पहुँचाने के लिए भ्रष्टाचार की को बढ़ावा देते हैं, भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा जो गरीबी व बेरोजगारी के कारण असमानता में वृद्धि हो रही है, इनइक्वलिटी उसके अंतर्गत बढ़ रही है भारत के अंतर्गत, जो कि लोगों को भ्रष्ट आचरण के द्वारा अपनी आवश्यकता की पूर्ति के करने के लिए प्रेरित करती है। अगर हम इसमें गरीबी के आंकड़े आंकड़े की देने की बात करें तो गरीबी के आंकड़े हम 38.2 परसेंट भारत के अंतर्गत गरीबी है according to the Rangarajan committee के अनुसार। इसके अलावा अगर हम बेरोजगारी की बात करें तो श्रम मंत्रालय का एक आंकड़ा है 2017-18 का, जिसमें भारत में 6.1 परसेंट बेरोजगारी है, जो कि 45 साल में सबसे ज़्यादा थी। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके विविध कारकों की, तो औपनिवेशिक एवं पुराने हो चुके जो कानून हैं, उनके जो कानून के निर्माण जो आज भी हो रहा है, उनका क्रियान्वयन ठीक तरीके से सुनिश्चित नहीं हो पाता। जैसे कि हम बात कर लें लोकपाल एवं विसल ब्लोअर जो कानून बने हुए हैं, उसके क्रियान्वयन में धीमापन देखने को मिलता है, जो कि भ्रष्ट आचरण को बढ़ाता है। इसके अलावा न्यायपालिका की खामियां भी इसका एक महत्वपूर्ण कारण है, क्योंकि जो सुधार की गति है उसको धीमी कर देती है, क्योंकि कई समय तक न्यायपालिका के अंतर्गत मामले लंबित होते हैं, जिससे कि भ्रष्टाचार की समस्या समाज के अंतर्गत और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा जो आधिकारिक तंत्र है उस पर निर्भरता है, पारदर्शिता का अभाव है, वो भी एक तरीके से अल्टीमेट रूप से भ्रष्टाचार को बढ़ावा देता है। तो ये हमने बात की इसके विविध कारकों की, जो कि सार्वजनिक नैतिकता के ह्रास का कारण है। इसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये भारत के सुरक्षा खंड से, ये जीएस पेपर तीन के अंतर्गत है, जिसमें आपसे पूछा गया है कि जो भारत के जो पूर्वी भाग में वामपंथी उग्रवाद यानी कि लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के निर्धारक क्या तत्व हैं या क्या कारक हैं। इसके अलावा जो प्रभावित जो क्षेत्र हैं में खतरों के प्रतिकारार्थ भारत सरकार, नागरिक प्रशासन एवं सुरक्षा बलों को किस सामग्री को अपनाना चाहिए, यानी कि किन उपायों को इसके अंतर्गत अपनाया जाना चाहिए। तो इसमें आपको जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बारे में आपको बताना है, साथ ही साथ क्या भारत सरकार, नागरिक प्रशासन और सुरक्षा बलों को क्या उपाय अपनाने चाहिए कि इससे हम छुटकारा पा सकें। तो सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन से इसकी शुरुआत करेंगे, जिसके अंतर्गत हम बताएँगे कि हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ जो होम अफेयर्स है उसका डेटा रिलीज हुआ, जिसने ये बताया कि देश में नक्सल हिंसा 77 परसेंट कम हुई है 2009 से 2021 तक। इसके अलावा जो लेफ्ट विंग जो एक्सट्रीमिज्म वाले जो इलाके हैं उसका जो भौगोलिक फैलाव है वह जो 2010 में छियानवे ज़िले थे वे कम होकर 46 ज़िले रह गए हैं 2021 के अंतर्गत। लेकिन अगर हम बात करें देश के शेष सभी भागों की अपेक्षा, जो पूर्वी एवं उत्तरी पूर्व उत्तर पूर्वी जो भाग हैं वहाँ पर वामपंथी उग्रवाद अधिक गंभीर समस्या अभी भी बना हुआ है। तो इस गृह मंत्रालय के डेटा से हम इस क्वेश्चन की शुरुआत कर सकते हैं। फिर हम देख लेते हैं कि देश के जो पूर्वी भाग में वामपंथी उग्रवाद के प्रमुख निर्धारक तत्व कौन से हैं, क्योंकि जो पूर्वोत्तर है वह चीन से हथियार एवं अन्य गोला बारूद को भारत लाने के लिए एक पारगमन मार्ग के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जो निर्जातीय विविधता के कारण अलग-अलग राज्य की मांग को लेकर अनेक उग्रवादी एवं चरमपंथी जो संगठन हैं यहाँ पर लगातार मांग करते रहते हैं और ये जो उग्रवादी एवं माओवादी समूह के समूहों के द्वारा इनको यहाँ पर आश्रय दिया जाता है इन उग्रवादी एवं चरमपंथी संगठनों द्वारा। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ की जो भौगोलिक परिस्थितियाँ हैं, यहाँ पर पहाड़ी हैं और घने जंगल हैं, जिसके कारण से जो सुरक्षा बलों पर काफिले पर घात लगाकर बैठने के लिए इन जो उग्रवादियों को एक सुरक्षित माहौल यहाँ पर मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें देश के शेष भाग से, जो शारीरिक और सांस्कृतिक और जो भावनात्मक संबंधों की कमी होने के कारण यहाँ के लोग अलगाव महसूस करते हैं, जिसका लाभ यहाँ के वामपंथी उग्रवाद द्वारा उठाया जाता है। जो सीपीआई माओवादी और जो मणिपुर का जो पीपल लिबरेशन आर्मी है, पीएलए है, उसके मध्य एक समझौता है जो कि पीएलए के द्वारा माओवादियों को प्रशिक्षण दिया जाता है, जो कि यहाँ पर उग्रवादी गतिविधियों को संचालित करता है। इसके अलावा जो उल्फा है वह भी माओवादियों का लगातार सहयोग करता है। लंबे समय अंतराल में भी हमने देखा कि जो इंटेलिजेंस हमारी जो एजेंसियां हैं वह माओवादियों और उत्तर पूर्व के जो चरमपंथी जो समूह हैं उनके मध्य संबंधों का ठोस साक्ष्य एकत्र करने में लगातार असमर्थ रही, जिसका परिणाम स्वरूप हुआ कि ये जो वामपंथी उग्रवाद है वह इन राज्यों में लगातार फैलता रहा। तो ये हमने बात की कि देश के पूर्वी और जो पूर्वी उत्तर वाले जो भाग हैं उसमें वामपंथी उग्रवाद के प्रमुख निर्धारक कौन से हैं। अब हम बात कर लेते हैं इनके उपाय के बारे में, क्या रणनीतियाँ हमारी होनी चाहिए इनको यहाँ से दूर करने के लिए। तो सबसे पहले हम समाधान सिद्धांत की बात करते हैं, समाधान डॉक्ट्रिन की बात करते हैं। इस सिद्धांत के आने के पश्चात पुलिस एवं सुरक्षा बलों के बीच में समन्वय बढ़ा है, लेकिन अभी भी जो रियल टाइम जो इंटेलिजेंस होना चाहिए वह अभी भी चिंता का विषय बना हुआ है। अगर हम समाधान सिद्धांत की बात करें तो इसमें सभी जो दिए हुए हैं जो अल्फ़ाबेट्स, उनका एक अपना एक मतलब है, जिसके अंतर्गत एस से है आपका स्मार्ट लीडरशिप यानी कि कुशल नेतृत्व, ए से है आपकी अग्रेसिव स्ट्रेटजी यानी कि आक्रामक रणनीति, एम से है आपका मोटिवेशन यानी कि प्रेरणा एवं प्रशिक्षण, इसके अलावा ए से है आपका क्रियाशील खुफिया तंत्र, डी से है आपका डैशबोर्ड आधारित प्रमुख प्रदर्शन संकेतक, एस से है आपका हार्नेसिंग द टेक्नोलॉजी यानी कि प्रौद्योगिकी का दोहन, एंड ए से आपका आता है एक्शन प्लान फॉर ईच थिएटर यानी कि जो हर एक यहाँ पर जो समूह है उनके लिए हर एक के लिए अलग अलग एक्शन प्लान हो, साथ ही साथ वित्त तक उनकी पहुँच को रोकना यानी कि नो फाइनेंस। तो ये समाधान डॉक्ट्रिन आने के बाद इसमें काफ़ी सुधार हुआ है, लेकिन अभी भी इसमें काफ़ी सुधार करना बाकी है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो शिक्षण संस्थान है, जो मीडिया में जो उग्रवादियों के जो समर्थक बैठे हुए हैं, उस ने, उसके नेटवर्क को तोड़ना जिससे कि युवा इनके जो हिंसक चरित्र को से परिचित हो सकें। इसके अलावा जो पूर्व के क्षेत्रों में जो विकासात्मक गतिविधियों को हम, हमें बढ़ावा देना चाहिए, जिससे कि वहाँ पर बेहतर अवसंरचना का विकास होगा, जो कि सुरक्षा बलों के आवागमन को सुनिश्चित करेगा और आर्थिक गतिविधियाँ भी वहाँ पर बढ़ाने की आवश्यकता है, जिससे वहाँ पर रोजगार सृजन होगा, जिससे इन क्षेत्रों के जो युवा वर्ग है उसको उग्रवादी गतिविधियों में जाने से रोका जा सकता है। इसके अलावा जो सुरक्षा बल हैं उसको स्थानीय समुदाय के साथ बेहतर समन्वय का प्रयास करना चाहिए। जो नागरिक प्रशासन है उसमें स्थानीय सहभागिता सुनिश्चित करनी चाहिए और जो पंचायती extension to the schedule area जो अधिनियम है उसका प्रभावी रूप से उसको क्रियान्वित करने की आवश्यकता इसके अंतर्गत है। इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं कि सरकार द्वारा जो चलाई गई जो कुछ प्रमुख योजनाएँ हैं वह कौन सी हैं। एक यहाँ के लिए एक विशेष केंद्रीय सहायता दी जाती है। सड़क संपर्क योजना यहाँ के लिए बनाई गई है जो कि प्रभावित क्षेत्रों के अंतर्गत लगभग लगभग 5000 किलोमीटर की सड़क का निर्माण यहाँ पर किया जाएगा। जो कौशल विकास परियोजना के अंतर्गत यहाँ पर कुछ आईटीआई और कौशल केंद्र को स्थापित किया जाएगा। शिक्षा संबंधी पहल के अंतर्गत यहाँ पे जो केंद्रीय विद्यालय हैं, जो आपका जवाहर नवोदय विद्यालय है के निर्माण को यहाँ पर मंजूरी दी गई है। जो एकलव्य मॉडल से संबंधित जो कि जनजातीय लोगों के लिए जो स्कूल्स होते हैं वहाँ वहाँ पर स्कूल खोलने के लिए योजना बनाई गई है। इनका जो वित्तीय समावेशन सुनिश्चित करने का प्रयास किया जा रहा है, इसमें यह प्रयास किया जा रहा है कि सभी नागरिकों के लिए लगभग पाँच किलोमीटर के स्पान में भीतर जो बैंकिंग सुविधा उनको उपलब्ध कराई जा सके। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके निष्कर्ष की, तो इसमें जो वामपंथी उग्रवाद की समस्या का समाधान प्रभावित क्षेत्र के समावेशी विकास से ही संभव है। इसके अलावा जो भारत सरकार, राज्य सरकार और नागरिक प्रशासन को बेहतर समन्वय के माध्यम से नीति आयोग का जो आकांक्षी जिला कार्यक्रम चल रहा है उसके अंतर्गत जिसमें 115 जिले शामिल हैं, उनके जो उसको सफल बनाने का इनको प्रयास किया जाना चाहिए, जिससे कि लेफ्ट विंग जो एक्सट्रीमिज्म का जो मुद्दा है, वामपंथी उग्रवाद का जो मुद्दा है, उसको समाप्त किया जा सके। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर तीन के सुरक्षा खंड से। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये जीएस पेपर तीन के ही डिजास्टर मैनेजमेंट खंड से है, जिसमें आपसे यह पूछा गया है कि भूस्खलन एक लगातार और आवर्ती घटना है और भूस्खलन से होने वाले अधिकांश जोखिम ढलान की प्रकृति और सामग्री से संबंधित पहलुओं पर अपर्याप्त ध्यान देने के कारण है, इसका आपको विश्लेषण करना है। तो इसमें आपको चर्चा करना है लैंडस्लाइड के बारे में, लगातार जो लैंडस्लाइड आती रहती है उसके बारे में बताना है और साथ ही साथ उसकी प्रकृति और सामग्री से संबंधित पहलुओं पर आपको चर्चा करनी है। तो सबसे पहले हम इसकी जो इंट्रोडक्शन की इसकी शुरुआत करेंगे भूस्खलन की परिभाषा से, जिसके अंतर्गत हम बताएँगे कि भूस्खलन को एक ढलान के नीचे चट्टान, मलबे या पृथ्वी के द्रव्यमान की गति के रूप में परिभाषित किया जाता है। बड़े बड़े पैमाने पर बर्बादी का एक प्रकार यह है जिसके अंतर्गत गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से मिट्टी एवं चट्टान की गति किसी ढलान के अंतर्गत होती है। इसके अलावा इसके अंतर्गत हम एक अभी रिसेंट का एग्जाम्पल भी दे सकते हैं लैंडस्लाइड का। लगातार बारिश के कारण भूस्खलन, जिसमें मणिपुर का जो तुपुल स्टेशन था उसकी इमारत को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। बड़े पैमाने पर जो मलबे ने जो वहाँ की इजई नदी वहाँ पर रहती थी तो उसके मार्ग को अवरुद्ध किया, जिससे एक विशाल वहाँ पर जलाशय का निर्माण हो गया। इसके बाद इसके अंतर्गत हम एक डायग्राम बना सकते हैं जिसमें हम बताएँगे कि एक जो एक सरफेस है जो कि एक आधार सतह के अंतर्गत एक फिसलन सतह है और साथ ही साथ जो ये मिट्टी जो द्रव्यमान की गति है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये नीचे की ओर आ रही है ढाल के अंतर्गत। तो इस डायग्राम को हम इसमें बना सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें भूस्खलन के लिए भारत की सुभेद्यता की, तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार भारत के कुल भूभाग का लगभग 12.6 परसेंट भूस्खलन से संभावित खतरनाक क्षेत्र भारत के अंतर्गत है। इसके अलावा आईपीसीसी की रिपोर्ट की बात करें जो अभी फिफ्थ रिपोर्ट अभी जारी की है, जिसके अंतर्गत 1.5 डिग्री सेल्सियस जो कि दो दशक के अंतर्गत बढ़ जाएगा, जो कि पूर्व प्री इंडस्ट्रियल एरा से होगा, और इसकी जो वैश्विक वृद्धि होने के कारण लगातार ग्लेशियर पिघलेंगे, जिसके कारण से भूस्खलन की घटना घटना में वृद्धि होगी। इसके अलावा जो हमारा अत्यधिक अस्थिर हिमालय है, अंडमान निकोबार की जो अपेक्षाकृत युवा पर्वतीय क्षेत्र हैं, पश्चिम घाट की बात करें और नीलगिरी और जो उत्तर पूर्वी ढलान वाले क्षेत्र हैं, उच्च वर्षा वाले क्षेत्र होने के कारण यहाँ पर लैंडस्लाइड्स लगातार आती रहती हैं। इसके अलावा जो भूकंप के कंपन के फलस्वरूप भी भूस्खलन की संख्या में वृद्धि होती है। साथ ही साथ अगर हम बात करें हिमालय क्षेत्र की नदियाँ काफ़ी यहाँ पर शक्तिशाली हैं, जो कि अपनी युवा अवस्था में होने के कारण ये अत्यधिक मृदा का कटाव करती हैं, जिससे भूस्खलन की घटना में वृद्धि होती है। झारखंड, उड़ीसा जैसे राज्यों में खनन की गतिविधियाँ अत्यधिक होती हैं, जिससे भूमि का धसाव होता है और भूस्खलन की समस्या यहाँ पर पैदा होती है। इसके अलावा अगर हम बात करें एक यूके की शेफील्ड विश्वविद्यालय की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत 2004 से 16 की अवधि में मानव प्रेरित घातक भूस्खलन में सबसे अधिक प्रभावित देशों में से एक था।
इसके अलावा राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की रिपोर्ट के अनुसार भारत को हर साल भूस्खलन के कारण लगभग 150 से 200 करोड़ का नुकसान उठाना पड़ता है। तो ये हमने बात की भूस्खलन के लिए भारत की सुभेद्यता के बारे में। अब हम देख लेते हैं भूस्खलन के प्राकृतिक कारण क्या है। हम भूस्खलन के कारणों के रूप में दो कारणों का विचार करेंगे। एक तो हम देखेंगे प्राकृतिक कारण और एक हम देखेंगे मानव जनित कारण। तो हम देखते हैं सबसे पहले प्राकृतिक कारणों के बारे में, जिसके अंतर्गत भूकंप एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक कारण है, क्योंकि हमारा जो हिमालय है दो महाद्वीपीय प्लेटों के अभिसरण के मध्य स्थित है, जिसमें दक्षिण में हम बात करें तो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है और उत्तर में यूरेशियन प्लेट है, और ये अत्यधिक सक्रिय भूकंप प्रभावित क्षेत्रों के अंतर्गत आता है, जिसके अंतर्गत ये जो मिट्टी है उसको ढीला कर देता है, जिससे भूस्खलन की संख्या में वृद्धि होती है। इसके अलावा वर्षा भी एक महत्वपूर्ण कारक है प्राकृतिक कारक के रूप में। काफ़ी वर्षा होने के कारण जो हिमालय क्षेत्र है वहाँ पर मिट्टी का कटाव होता है, जिसके कारण से ये यहाँ पर सेडिमेंट्री रॉक्स होने के कारण ये भूस्खलन से प्रभावित होती है। इसके अलावा जो हिमालय की ढलान है वह भी काफ़ी ज़्यादा है, जो कि एक इसको प्रेरित करती है भूस्खलन के लिए। इसकी अगर संरचना की बात करें तो यहाँ पर ये जो हिमालय की चट्टानें हैं वह सेडिमेंट्री रॉक से बनी हुई हैं, जो कि काफ़ी नाजुक होती हैं, जिसके कारण से ये प्रभावित करती हैं भूस्खलन के रूप में। तो ये हमने बात की भूस्खलन के प्राकृतिक कारणों के बारे में। अब हम देख लेते हैं इसके मानव जनित कारकों के बारे में। अगर हम बात करें जो झूम खेती यहाँ पर, जिसको हम स्लैश एंड बर्न खेती के रूप में जानते हैं, तो ये विशेष रूप से हिमालय क्षेत्रों में होती है, जिसका प्रभाव भूस्खलन के रूप में देखने को मिलता है। इसके अलावा वनों की कटाई यानी कि डिफॉरेस्टेशन और जो ग्रेजिंग है, चराई है, वह भी एक इसका एक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि हिमालय क्षेत्र की जो पेड़ों की विविधता होने के कारण यहाँ पर जो ईंधन के लिए इसकी अंधाधुंध कटाई होती है और जो पेड़ मिट्टी को एक साथ रखने एवं कटाव को रोकने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, और जब ये पेड़ नष्ट हो जाते हैं तो भूस्खलन को रोकने में ये असमर्थ होते हैं। इसके अलावा जो चराई है उसके कारण से घास के मैदानों का सफाया हो चुका है, जो कि भूस्खलन को प्रेरित करता है। इसके अलावा जो अवैध खनन एवं औद्योगिक गतिविधियों के कारण जो हिमालय के संवेदनशील क्षेत्रों में इसका अत्यधिक प्रभाव पड़ता है। चट्टानों में इन गतिविधियों के अंतर्गत चट्टानों में लगातार विस्फोट, ड्रिलिंग और बोरिंग के कारण जो यहाँ पर कंपन उत्पन्न होता है और कंपन होने के कारण मिट्टी के कण ढीले पड़ जाते हैं और ये मिट्टी के कण ढीले होने के कारण जरा सी बारिश होने के कारण ही वह भूस्खलन जैसी घटनाएँ वहाँ पर होने लगती हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें बुनियादी ढांचा परियोजनाएँ जो वहाँ पर चल रही हैं हिमालय की तलहटी के अंतर्गत, कई नदियों के स्रोत होने के कारण, जैसे कि यहाँ पर टेहरी बहुउद्देशीय बाँध परियोजना है, जिसके अंतर्गत राजमार्गों, सुरंगों का भी विकास इसके अंतर्गत किया जा रहा है, जैसे कि चेनानी नासरी सुरंग इसके अंतर्गत बनाई जा रही है। तो इन बुनियादी ढांचा परियोजना के होने के कारण, ये गतिविधियाँ होने के कारण ये लैंडस्लाइड को बढ़ावा देते हैं। निरंतर शहरीकरण होना, जो शहरों की तरफ लोगों का लगातार प्रवासन बढ़ता जा रहा है, तो शहरों में भूमि कम होती जा रही है, जिसके कारण से वन क्षेत्रों को का सफाया किया जा रहा है। और ये जो वन है मिट्टी के कटाव को रोकने में एक सहायक की भूमिका निभाते हैं, तो ये वन नहीं होने के कारण ये भूस्खलन को एक तरीके से प्रेरित करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें जो पर्यटन की जो गतिविधियां हैं, यहाँ पर सड़कों और होटलों के निर्माण के लिए इन वनों को काटा जा रहा है, जिससे कि भूस्खलन की बारंबारता इन क्षेत्रों में बढ़ती जा रही है। जलवायु परिवर्तन होने के कारण भी बर्फ़ लगातार पिघल पिघल रही है, जिससे निचली सतह पर पानी का रिसाव लगातार होता है और ये पानी मिट्टी का कटाव करता है। तो ये हमने बात की भूस्खलन के कारकों की। अगर हम बात करें इसके संरचनात्मक उपायों की, इसको हम उपायों को दो तरीके से देखेंगे, एक तो संरचनात्मक उपाय और एक हम देखेंगे गैर संरचनात्मक उपाय। तो संरचनात्मक उपाय में हम देखेंगे तो इसमें हम देखते हैं कि झूम खेती को रोक लगानी चाहिए। इसके अलावा जो बाढ़ का प्रकोप है उसको कम करने के लिए भूजल को रिचार्ज करने की ज़रूरत है। पर्यावरण में सुधार करने के लिए जल ग्रहण क्षेत्रों में पानी जमा करने की आवश्यकता है। साथ ही साथ जो सामान्य भूमि है वहाँ पर ईंधन और चारे के लिए पेड़ उगाए जा सकते हैं, जिससे कि जो हिमालय के जो पेड़ हैं उसका कटाव रोका जा सके। बंजर जो क्षेत्र हैं विशेष रूप से ढलानों पर घास के आवरण सुनिश्चित किए जा सकते हैं, वृक्षारोपण को किया जा सकता है और जो भारत का जो एकीकृत वाटर सेट प्रबंधन कार्यक्रम है उसके अंतर्गत इन कामों को किया भी जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें चराई जो प्रतिबंधित की जा सकती है इन क्षेत्रों में, औद्योगिक महत्व की घास भी उगाई जा सकती है बंजर क्षेत्रों में, जिससे कि किसानों को आर्थिक लाभ भी सुनिश्चित किया जा सके। इसके अलावा इसके अंतर्गत इंजीनियरिंग संरचनाओं का भी निर्माण किया जा सकता है इसकी ढलानों पर, जैसे कि बट्रेस बीम, रिटेनिंग वॉल और जियो ग्रिड का इसमें निर्माण किया जा सकता है। तो इस तरीके के संरचनात्मक उपाय इसके अंतर्गत सुनिश्चित किए जा सकते हैं, जिससे कि भूस्खलन की घटनाओं को कम किया जा सके। इसके अलावा अगर हम बात करें गैर संरचनात्मक उपायों की, तो इसके अंतर्गत बुनियादी ढांचा जो परियोजना है उसका एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट यानी कि पर्यावरणीय प्रभाव आकलन उसका सुनिश्चित किया जा सके। इसके अलावा जो पर्यावरण के प्रति जो संवेदनशील क्षेत्र हैं उसको इको सेंसिटिव जोन घोषित किया जाए, जहां पर खनन एवं औद्योगिक गतिविधियों को पूर्ण रूप से प्रतिबंधित किया जाए। इको टूरिज्म को यहाँ पर बढ़ावा दिया जाए। संवेदनशील जो क्षेत्र हैं वहाँ पर एक तरीके का खतरा मानचित्र वहाँ पर तैयार किया जाए। जो प्रभावित लोग हैं उनको त्वरित सहायता के लिए स्थानीय आपदा प्रबंधन पर बल दिया जाना चाहिए। इसके अलावा बेहतर समन, मिटिगेशन और अनुकूलन तरीकों तकनीकों के लिए वैज्ञानिकों और भूवैज्ञानिकों को शामिल करते हुए एक स्थायी मूल्यांकन टीम का निर्धारण इसके अंतर्गत सुनिश्चित किया जाना चाहिए। साथ ही साथ हिमालय के जो सतत विकास के लिए स्थानीय लोगों को भी इसके अंतर्गत शामिल किया जाना चाहिए।
तो ये हमने बात की गैर संरचनात्मक उपायों के बारे में। इसके बाद हम देख लेते हैं इसके निष्कर्ष के बारे में। जो national action plan for climate change है हमारा, जिसके अंतर्गत आपके एट मिशन आते हैं, उसमें से एक मिशन है हिमालयन, हिमालय पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन। तो ज़रूरत यह है कि जो मिशन चल रहा है एनएपीसीसी के अंतर्गत हिमालय पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए जो राष्ट्रीय मिशन है, ये विभिन्न मुद्दों का सामना कर रहा है। तो ज़रूरत है कि इन मुद्दों का समाधान सुनिश्चित किया जा सके और इसको जो हिमालय इकोसिस्टम का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसके अंतर्गत सुनिश्चित किया जा सके, जिससे कि जो लैंडस्लाइड जैसी घटनाएँ हैं उस पर रोक लगाई जा सके। तो ये हमने क्वेश्चन डिस्कस किए। इसकी जो हैंड रिटन नोट्स की जो पीडीएफ है आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिससे आप जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी तरीके के सेशन हम आपके बीच में लाते रहेंगे। Please stay tuned and subscribe the Unlock GS Academy. Thank you.